स्वास्थ्य चर्चा कार्यक्रम में श्रोताओं, हमारे आज के मेहमान हैं डॉक्टर हिमांशु कोचर। डॉक्टर हिमांशु कोचर वरिष्ठ हड्डी रोग विशेषज्ञ हैं। कल यानी दिनांक 4 अगस्त को हम मनाने जा रहे हैं bone and joint day. Doctor हिमांशु कोचर, आपका कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि ये बोन एंड जॉइंट डे हम मना रहे हैं, इसको मनाने के पीछे क्या उद्देश्य है?
ये जो प्रोग्राम है ये इंडियन ऑर्थोपेडिक एसोसिएशन है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से ये दिन हमने ये लिया हुआ है फोर्थ अगस्त, जिसको हम बोन एंड जॉइंट डे के रूप में पूरे इंडिया में जितने भी ऑर्थोपेडिक सर्जन्स हैं किसी ना किसी तौर पे इसको मनाया जाता है। और इसमें जो कवर किया जाता है, इसमें जो प्रिवेंटिव एस्पेक्ट है, मतलब प्रिवेंटिव मतलब कि जैसे कि रोड सेफ्टी के बारे में, जैसे कि जो हड्डियों का अपना जो स्वास्थ्य है उसको कैसे बेटर करें उसके लिए, तो इस तरह के जो एजुकेटिव प्रोग्राम्स हैं, फिर उसके अंदर जो एक्सीडेंट विक्टिम होते हैं, जो लोग जो लोग जैसे स्कूल जाने वाले बड़े बच्चे, कॉलेज जाने वाले बच्चे, उनको एजुकेट करना, तो ये सब प्रोग्राम इसके अंतर्गत करते हैं। और ये पूरा हफ्ता, पूरा पहला हफ्ता जो अगस्त का है, ये बोन एंड जॉइंट सप्ताह के रूप में मनाया जाता है।
यदि हम हड्डियों के और जोड़ों की बात करें तो इससे जुड़ी समस्याएं लगातार बढ़ रही हैं और इसके इलाज के लिए भी जो समस्याएं आ रही हैं उन पर भी आज हम चर्चा करेंगे। और जो एजिंग पीपल हैं हमारे देश में और महिलाओं में आर्थराइटिस, ऑस्टियोपोरोसिस या लोअर बैक पेन जिसे हम कहते हैं, ये भी एक बहुत बड़ी समस्या है।
हम्म। हम्म।
एक्सीडेंट्स की चर्चा आपने की, तो हम जानना चाहेंगे कि यदि हम हड्डियों के स्वास्थ्य की बात करें तो क्या समस्याएं आमतौर पर दिखाई दे रही हैं?
बेसिकली आजकल जो हमारी मॉडर्न जीवन शैली है, आजकल ज़्यादातर लाइफ जो है लोगों की बैठे रहने की है, जिसे हम सीडेंटरी लाइफस्टाइल कहते हैं। और इसमें हमारा डाइट का भी आता है कि जो कैल्शियम और विटामिन डी है, ठीक है, उसका पर्याप्त मात्रा में लोग सेवन नहीं करते हैं, या मतलब हम हमारा फूड स्टफ से नहीं लेते हैं, या हमारे खाद्य पदार्थ में मतलब या तो उनकी कमी है या मतलब लेते नहीं है उसे। तो इसकी वजह से खासकर महिलाओं में इसलिए कि एक चीज़ होती है जिसे हम कहते हैं कि bone mass attainment. Bone mass attainment होता है कि 30 साल तक हमारी हड्डी बनती है, उसके बाद में एक प्रतिशत जैसे दशमलव पाँच प्रतिशत के हिसाब से हर साल जो हड्डी है वो अपने आप खुर जाती है। तो ये जो अनुपात रहता है ये करीब करीब जब तक जो हार्मोन फंक्शन बंद नहीं होता तब तक चलता है, ठीक है। खासकर आदमियों में भी उतना ही चलता है, औरतों में भी उतना ही चलता है। लेकिन उसके बाद में महिलाओं में खासकर ये जो घिसाव का जो जो दर है वो एक से तीन प्रतिशत सालाना हो सकती है, और उसके अगले दस साल में वो अपनी तीस प्रतिशत हड्डी मतलब चली जाएगी उनकी। तो कहने का ये मतलब है कि दैट जो महिलाएं हैं उनके फिर बच्चे भी हो जाते हैं, तो हड्डियां जो अल्टीमेटली बचती हैं वो काफ़ी कम बचती हैं, इसीलिए वो ज़्यादा प्रोन होती हैं ऑस्टियोपोरोसिस के। और दूसरा आजकल जो स्मोकिंग है, स्मोकिंग को हम कहते हैं बोन टेररिस्ट, मतलब हड्डियों को बहुत खोखला करता है। और आजकल यंगस्टर्स में मतलब आपने देखा होगा स्मोकिंग काफ़ी रैम्पेंट है। सेम जो अल्कोहल के बारे में भी है, ये दोनों चीज़ें हड्डियों को काफ़ी खोखला करती हैं। तो हम इनको कहते हैं बोन रॉबरर्स, ठीक है। बोन रॉबरर्स मतलब जो हड्डियों को खोखला करें। तो उसमें सबसे इम्पोर्टेंट तो जो धूम्रपान का सेवन है या तंबाकू की जितनी भी चीज़ें हैं, फिर अल्कोहल है, ज़्यादा चीनी का सेवन करना, ज़्यादा सॉल्ट का सेवन करना, ये सब भी मतलब आपकी हड्डियों को खोखला कर सकते हैं।
डॉक्टर साहब, इन पर लगातार चर्चा होती रहती है, लेकिन जो रोड एक्सीडेंट्स हैं उन पर आज हम विस्तार से चर्चा करने जा रहे हैं, क्योंकि इसका जो प्रभाव है वो पूरे देश पर पड़ता है और ख़ास तौर से जो हमारा सामाजिक ताना बाना है और जो परिवार का ताना बाना है, हमारी जो अर्थव्यवस्था है, उस पर इसका प्रतिकूल प्रभाव देखने में आता है। हम युवाओं को देख रहे हैं कि बहुत तेज़ी से गाड़ियाँ चलाते हैं और एक उम्र होती है उसमें रोमांच भी होता है। ये जो हैप्पी आवर्स होते हैं, इनके बारे में बताएं कि आजकल इसका बहुत ही प्रचलन बढ़ा है और इस दौरान ही क्यों एक्सीडेंट ज़्यादा हो जाते हैं?
ऐसा है कि हैप्पी आवर्स होता है कि जब आप एक ड्रिंक बाय करें और आपको दूसरा ड्रिंक आपको फ्री में दिया जाता है।
जी।
तो इस तरह की जो प्रचलना है, मतलब जैसे आजकल जो ड्रिंकिंग एज मेरे ख्याल से 18 साल से ऊपर है, तो जो भी यूथ अगर मतलब जैसे ड्रिंकिंग है आजकल जगह जगह, मतलब अपना देहरादून में देख लें, हर जगह देख लें, एक्सेस टू ड्रिंकिंग है वो बहुत ईजी हो गया है, मतलब ऐसा, ठीक है।
हम्म।
तो जो हैप्पी आवर्स हैं उसमें आदमी मतलब बिंज कर सकता है, बिंज मतलब ज़्यादा ले सकता है, सेवन कर सकता है, और अगर उसके बाद वो व्हील पे बैठे या ड्राइव करे तो एक्सीडेंट होने के ज़्यादा चांसेस हैं। तो इस पे या तो सरकार की तरफ से या फिर रेगुलेटरी अथॉरिटी की तरफ से कुछ एक तरह का रोक होना चाहिए कि मतलब एक लिमिट में हो या ना हो, मतलब कई कंट्रीज़ में ये बैंड भी हैं, मतलब ऐसे, ठीक है। और ये तो रहा हैप्पी आवर्स का। अगर ज़्यादा सेवन करेंगे, जैसे जितने भी जो ये जो ठेके होते हैं, मतलब यहाँ पे मैं टॉक में बोलना चाहूँगा कि जैसे वहाँ पे लिखा जाता है ड्राइवर भाइयों के लिए विशेष छूट, मतलब अगर वो ज़्यादा सेवन करेंगे तो बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं, खासकर ट्रक हो गया, बस हो गई, तो इसके अंदर बेसिकली कमर्शियल जो लोग जो गाड़ी चलाते हैं, अगर वो अगर ज़्यादा सेवन कर लेंगे तो it will have मतलब उसकी जो इम्प्लीकेशंस होगी वो ज़्यादा लोगों को इंजर कर सकते हैं, क्योंकि बड़ी गाड़ी है, अगर किसी को चोट लगेगी तो उसमें ज़्यादा चोट लगेगी, ज़्यादा लोगों को हानि पहुंचेगी। तो ये सब चीज़ें, ये जो प्रचलन है, ये सब डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के लेवल पे या किसी और लेवल पे ये मतलब कंट्रोल होने चाहिए।
और कोई बात ऐसी जो आप बताना चाहेंगे कि हाँ, अब जो ड्राइवर्स हैं वो इन बातों का ध्यान नहीं रखते, या एक उम्र के बाद, या हम देखते हैं कि जब चार धाम यात्रा जैसे या कोई ऐसी सीज़न होता है जिसमें कंटिन्यूसली लगातार ये ड्राइव करते हैं, फटीग फैक्टर भी होता है, क्या कहेंगे आप?
बेसिकली जब सीज़न होता है हम देखते हैं कि ड्राइवर्स लगातार ड्राइव करते हैं, प्रॉपर रेस्ट नहीं लेते, तो कई जगह नींद आ जाती है या थके होते हैं या रात भर जैसे ड्राइव करा तुमने एक नई पार्टी ले ली या तो उसमें एक्सीडेंट होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं, ठीक है। तो उसमें कहीं ना कहीं एक फटीग फैक्टर को भी देखना चाहिए कि मतलब कोई एक लिमिटेड आवर्स तक ही ड्राइव करे, उसके बाद एक इतने घंटे का रेस्ट अनिवार्य होना चाहिए। इसकी मॉनिटरिंग कैसे की जाए, लीगल उसके लिए आता है, लेकिन यह है कि ये चीज़ें भी ध्यान में रखनी चाहिए। और जितने भी ये जो कमर्शियल ड्राइविंग लाइसेंस हैं, खासकर जो टैक्सी चलाते हैं या जो हैवी व्हीकल चलाते हैं, इनको रोड सेफ्टी के जो नियम हैं, ठीक है, जैसे स्पीड लिमिट में चलाना, ओवरलोडिंग नहीं करना, अपनी साइड में चलना, अपनी गाड़ी की जो हेडलाइट्स हैं उनको प्रॉपर तरह से मेंटेन करना, ये सब चीज़ें हर तीन महीने में इनकी यादाश्त आए तो पुलिस भी इसमें काफ़ी काम करती है और भी एजेंसीज काम करती हैं, तो इनको एजुकेट हर तीन महीने में इनकी याददाश्त को इम्प्रूव करना चाहिए ताकि ये भूले नहीं।
इसके अलावा जैसे आपने कहा कि जो गाड़ी में लाइट्स होती हैं उनके बारे में आप बता रहे थे।
ऐसा है कि जैसे हमारे पास जो ट्रैक्टर ट्रॉलीज होती हैं, ठीक है, उनके पीछे रिफ्लेक्टर नहीं लगे होते हैं, तो रात को वो दिखती नहीं है। दिखती नहीं है तो जैसे रात के टाइम पे या शाम के टाइम पे जब मतलब रोशनी जब कम होती है तो अपने आप को मतलब आपको विजिबल बनाना चाहिए, ठीक है। और इसमें मैं ये भी कहूँगा जैसे जो हेलमेट्स होते हैं उनमें भी रिफ्लेक्टर पट्टियाँ लगी होनी चाहिए, ठीक है ना। और रात को अगर शाम को अगर निकलें बाहर तो मतलब आप कपड़े ऐसे पहने जो लाइट कलर्ड हो, डार्क कलर्ड नहीं हो, जैसे सफ़ेद हो गया, येलो हो गया, ऑरेंज हो गया, ये कलर्स जो हैं ये दिखते हैं, मतलब आप अपने आप को विजिबल बनाएँ। कहीं मतलब
आमतौर पर देखने को आता है कि जो ट्रैक्टर ट्रॉलीज होती हैं उसमें ना तो कोई इंडिकेटर्स होते हैं और लाइट तो होती ही नहीं है।
हाँ, वही मैं कह रहा हूँ, वही कह रहा हूँ कि तो उसमें जो रिफ्लेक्टर पट्टियाँ लगी होनी चाहिए, ठीक है ना। और जैसे कई स्टेटों में देखा गया है कि जो जो ट्रैक्टर ट्रॉलीज होती हैं वो रजिस्टर्ड भी नहीं होती हैं। अगर उसके साथ कोई एक्सीडेंट भी होता है तो उसका मतलब कोई नंबर नहीं होता है। मुझे नहीं पता कि मतलब यहाँ पे है, मतलब उत्तराखंड में रजिस्टर होती नहीं होती, लेकिन कई स्टेट्स में ट्रैक्टर ट्रॉली या कई लोग उनको रजिस्टर भी नहीं कराते, तो वो लॉज के अंडर आती हैं या नहीं आती उसका मुझे मतलब ज्ञान नहीं है। हाँ, प्रशासन को देखना चाहिए।
शासन इसके लिए जिम्मेदार होना चाहिए।
हाँ
रोशनी की हम बात कर रहे हैं, आजकल नई तरह की रोशनी आ रही है, सफ़ेद रोशनी, तो इसका भी क्या कुछ प्रभाव पड़ता है?
सर, ऐसा है कि जो स्टडीज़ कहती हैं, मतलब आजकल जो नया डाटा आ रहा है वो ये कह रहा है कि अगर दिन के टाइम में, अगर दिन के टाइम में जो व्हीकल्स हैं अगर उनके अंदर एक सफ़ेद बत्ती जलती रहती है तो उसमें एक्सीडेंट रेट कम होते हैं। तो इसीलिए आप देख रहे होंगे जितने भी टू व्हीलर जो होते हैं ये वल्नरेबल रोड यूज़र में आते हैं, ठीक है ना, मतलब जिनको ज़्यादा चोट लगने की संभावना है।
संभावना रहती
तो जितनी भी टू व्हीलर्स अब आ रहे हैं उनमें जो एक जो हेडलाइट है वो जलती रहती है, बंद नहीं हो पाती। अगर गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो वो ऑन होएगी। और इसी तरह जो सफ़ेद लाइट है वो अब जितनी भी नई गाड़ियां उनमें आ रही है तो उसमें देखा गया है कि उससे एक्सीडेंट जो होते हैं वो कम होते हैं। मतलब
डॉक्टर साहब, ये तो एक्सीडेंट्स की बात हुई, हम आरंभ में चर्चा कर रहे थे कि जो हड्डियों का स्वास्थ्य है वो कैसे अच्छा रह सकता है, इसमें खान पान की क्या भूमिका है, संक्षेप में हमारे श्रोताओं को बताएं।
अ, सर ऐसा है कि इसमें पांच चीज़ें हैं जिसमें कि आप अपने हड्डियों को बेटर कर सकते हैं, मतलब अच्छा कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ कि पर्याप्त मात्रा में आप कैल्शियम और विटामिन डी का सेवन करें। दूसरी बात, जो हड्डियों को खोखला करने वाली चीज़ें हैं उनको अपने जीवन से हटाना चाहिए, जैसे स्मोकिंग हो गया, अल्कोहल हो गया, ठीक है, हटाना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि कम करना चाहिए, हटाना चाहिए। तीसरी चीज़, आप नियमित रूप से एक मॉडरेट एक्सरसाइज करें, वजन लेने वाली, ठीक है, वेट बीयरिंग एक्सरसाइज कहते हैं, वजन लेने वाली। दिन में आधा घंटा ऐसी एक्सरसाइज होनी चाहिए जिसमें आपकी थोड़ी सी हार्ट रेट बढ़े, मतलब मॉडरेट एक्सरसाइज, ठीक है। तीसरी चीज़, अपना जो वजन है वो नियंत्रण में रखें, ठीक है। जो भी आर्थराइटिस की प्रॉब्लम होती है, जितना ज़्यादा वेट कैरी करेंगे घुटने उतने जल्दी घिसेंगे, तो अपना वेट जो है उसको नियंत्रण में रखें। चौथी चीज़ कि अगर आपको किसी तरह का दर्द होता है या कोई भी प्रॉब्लम होती है उसके लिए बहुत ज़्यादा वेट नहीं करें। डॉक्टर के पास जाने से मतलब संकोच नहीं होना चाहिए। और अगर आपको लगता है कि हड्डियाँ कमज़ोर हैं तो एक बोन डेंसिटी का एक सिंपल सा टेस्ट होता है, वो करवाना चाहिए। तो ये टोटल मिला के पाँच चीज़ें हैं जिससे कि हम अपनी हड्डियों को तंदुरुस्त रख सकते हैं।
तो डॉक्टर हिमांशु कोचर आज आप आए और आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हमारे श्रोताओं के साथ साझा की। आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।